बोलो क्या बात है,
बेटा जो है दूसरे दूसरे
आराम से बोलिए, हनुमान बाबा को सुनाइए। सब
बेटा जो है एक लड़की के साथ में हाँ चक्कर में पड़ा है और उसने पता नहीं क्या कर रखा है, उसी की बात सुन।
चक्कर में पड़ा है जी। उस लड़के का नाम क्या है?
शीला,
लड़के के पूछ रहा हूं,
लड़के का मयूर।
आपने तो बताया नहीं मुझे।
नहीं,
हमने जितना लिखा, शीला मयूर का लब चल रहा है, पूर्णता छूट जाएगा, 18 मई 2025 में उससे दूर हो जाएगा। वैसे तो वो लड़का उसे पत्नी मान चुका है, 99% दूर नहीं होगा, लेकिन तुम यहां आए इसकी इज्जत रह जाएगी।
और सत्रह तारीख को आपके क्या है, इसे तीन जुलाई को कोर्ट से मैरिज का वो ले रखा है।
मैं क्या कह रहा हूं, उसने शादी कर ली है, अब कोर्ट द्वारा करना चाहता है।
हाँ,
देखो दादा, 99% तो तलाक नहीं होगा, 1% तलाक का योग बनता है, लेकिन हमने दूत लगा दिए, तुम्हारा काम हो जाएगा। ठीक है, आगे आप आस्था श्रद्धा रखिए।
उससे उससे शादी नहीं हुई।
और आपके लड़के का लंबे समय से उससे लव चल रहा है और उसको पत्नी के रूप में वो स्वीकार कर चुका है और अब कोर्ट के द्वारा विवाह करना चाहता है।
हाँ हाँ
तो हमने एक मंत्र लिखा है, इसको करिए।
हाँ।
क्या लिखा है पढ़िए,
ओम ओम
माइक से पढ़िए। ओम क्लीम श्रीम कुरु फट स्वाहा।
स्वा।
108 बार करना है। 3 रामायण, 3 दिन का हवन, 3 नारियल बंधन और 5.25 किलो पचमेरी मिठाई लेकर के बढ़ा जाना है, बीड़ा पान बतासा के साथ। वह साथ में इत्र की एक कच्ची चमेली की शीशी साथ में ले जाएं।
हाँ,
पूज्य श्री हाथीमां से प्रार्थना करके आए। मैं गारंटी देता हूं कि आपके कार्य में 1% जो दिख रहा है उसमें आशा जागृत हो जाएगी। वैसे तो वो लड़का पत्नी के रूप में स्वीकार कर चुका है, लीगल कोर्ट के द्वारा पत्नी स्वीकृत करने जा रहा है। शेष में किसी के सच्चे प्यार को तोड़वाता नहीं, नकली प्यार को होने नहीं देता। यदि कोई भी किसी प्रकार का ब्लैकमेल या तंत्र का प्रयोग किया गया है तो मैं गारंटी देता हूं कि आपका लड़का वहां से दूर हो जाएगा, चाहे मुझे कुछ भी करना पड़े। इसके लिए आप pandokhar dham 5 अमावस्या करें, आशीर्वाद है।
कहाँ करना होगा, कहाँ करना होगा ये?
आ? pandokhar dham. और भैया मोखात बोला है, ध्यान रखिएगा पचमेरी मिठाई के लिए। चलो पहुंचिए, बताएंगे कल करना है सुबह। हम्म, बोलो क्या बात है
गुरुजी मैं कई सालों से परेशान हूँ और सबसे पहले तो परेशानी का पता नहीं चल रहा था।
जी।
पहले हम डॉक्टर के पास जाते थे तो दवाई काम नहीं करता था।
क्या की दवा खाते हो?
दवाई पहले डॉक्टर के पास जाते थे ना तो रिपोर्ट में निकलता था कभी टाइफाइड तो कभी कुछ नहीं, लेकिन परेशानी काफ़ी रहता था।
हमने जितना लिखा वो सुने, जितना समझ में आया मैंने वो लिखा है। हम लिखा जीर्ण गर्मी की शिकायत है। जीर्ण गर्मी मतलब होता है बुखार। जीर्ण गर्मी माने क्या होता है?
जीर्ण गर्मी रहती है, बुखार है, प्रेत बाधा का कारण है, लाभ होगा, आज से ही ठीक होगा। ये टाइट फाइट है। जीर्ण गर्मी, जीर्ण गर्मी का मतलब होता है अंदर हड्डियों में बसा हुआ बुखार। हनुमान जी कृपा से लाभ होगा, आशीर्वाद है। ठीक है, यदि आप करेंगे तो हमारी गारंटी, नहीं करोगे तो मैं तुम्हारा काम कर।
जी, और मैं अपने करियर के बारे में जानना चाहता
भाई साहब ने लिखा ही नहीं है हमने, और लिखूंगा तो आप कहोगे हमने कहा तो गुरु जी ने लिख दिया। और ये तंत्र बाधा का प्रभाव है बेटा। पहले बेटा हमसे कभी मिले आप? पहले हमसे कभी मिले हो?
हूँ। जी, यहाँ हम कभी नहीं मिले, पहली बार आए।
हनुमान जी के पास सफलता प्राप्त होगी। pandokhar dham नियम से अमावस्या करो, आशीर्वाद है।